नमस्कार, मैं आकाश कुमार Graduate Yourself में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि मैं और हमारी टीम अर्थात Graduate Yourself के सभी सदस्य सतत अपने व आप सभी के लिए ग्रेजुएशन अर्थात स्नातक से संबंधित महत्वपूर्ण विषयों जैसे history, geography, economics, philosophy, sociology, political science व साइकोलॉजी जैसे महत्वपूर्ण विषयों पर आधारित प्रतिवर्ष पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के आंसर व स्किल राइटिंग से संबंधित समस्याओं को ध्यान में रखते हुए इसके निवारण हेतु निरंतर कार्य कर रही है। इसी क्रम में मैं आज अर्थशास्त्र के एक महत्वपूर्ण टॉपिक या प्रकरण राष्ट्रीय आय अर्थात National Income के विषय में डिस्कशन करेंगे व इसे उत्कृष्ट तरीकों से समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए चलते हैं आज के टॉपिक पर। हमारा आज का टॉपिक National Income या राष्ट्रीय आय है। राष्ट्रीय आय में हम सर्वप्रथम देखेंगे फर्स्ट पॉइंट राष्ट्रीय आय लेखांकन अर्थात national income accounting. Second point राष्ट्रीय आय की अवधारणाएँ अर्थात concept of national income. Third point राष्ट्रीय आय के मापन की विधियाँ अर्थात methods of measuring national income. Fourth point राष्ट्रीय आय लेखांकन की कठिनाइयाँ या समस्याएँ अर्थात problems of national income accounting. Fifth point Covid nineteen के कारण विश्व के प्रत्येक अर्थव्यवस्था के जीडीपी पर प्रभाव। सर्वप्रथम हम देखते हैं कि National Income या राष्ट्रीय आय से संबंधित प्रश्न किन किन परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हमारी टीम अर्थात Graduate Yourself का मेन मोटिव ग्रेजुएशन से संबंधित प्रश्नों का निवारण करना है, लेकिन राष्ट्रीय आय एक महत्वपूर्ण टॉपिक है या विभिन्न कंपटीशन या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है। जैसे कि लोक सेवा आयोग, संघ लोक सेवा आयोग या राज्य लोक सेवा आयोग, एसएससी जैसे महत्वपूर्ण कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में प्रतिवर्ष इससे प्रश्न बनते हैं। अगर हम बात करें ग्रेजुएशन स्तर की तो बीए व बीकॉम में राष्ट्रीय आय से क्वेश्चन पुटअप होते हैं। यदि बीए के दे हाँ बीए के आधार पर देखें तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में बीए पार्ट टू के प्रीवियस पेपर 2019, 2017 और 2015 में दीर्घ व लघु खंड में पूछा गया था। तो अब हम बात करते हैं National Income की। National Income क्या है? तो इसमें सर्वप्रथम हम National Income अकाउंटिंग को देखेंगे अर्थात राष्ट्रीय आय लेखांकन। राष्ट्रीय आय लेखांकन क्या है? राष्ट्रीय आय लेखांकन अर्थात लेखांकन से संबंधित जाहिर सी बात है अकाउंटिंग या लेखा जोखा है। तो देखते हैं राष्ट्रीय आय लेखांकन क्या है।
राष्ट्रीय आय लेखांकन को सामाजिक लेखांकन भी कहते हैं, अर्थात सोशल अकाउंटिंग भी कहते हैं, जो किसी वित्तीय वर्ष में एक अर्थव्यवस्था में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं की लेखा जोखा से संबंधित है। अर्थात राष्ट्रीय आय लेखांकन किसी अर्थव्यवस्था द्वारा किसी वित्तीय वर्ष, अगर वित्तीय वर्ष की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर, भारत के संदर्भ में बात करें तो 31 मार्च से 1 फरवरी भारत का एक फाइनेंशियल ईयर होता है। तो किसी वित्तीय वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुएँ, अंतिम वस्तुओं से यह तात्पर्य है कि अर्थव्यवस्था में प्रत्येक चरण में कुछ ना कुछ वस्तुएँ मतलब बनती रहती हैं। जैसे कच्चे माल, जैसे अगर गेहूँ का हम एग्जांपल ले लेते हैं, गेहूँ होता है, गेहूँ की गेहूँ की पिसाई होने के बाद आटा बनता है, आटे के बाद उसकी बेकरी या बिस्कुट बनता है। तो ठीक, तो हमारे उपभोग के लिए तैयार की गई अंतिम वस्तुएँ या सेवाएँ के मूल्यांकन के द्वारा अर्थव्यवस्था के निष्पादन अर्थात परफॉर्मेंस तथा आर्थिक उपलब्धियाँ अर्थात इकोनॉमिकल अचीवमेंट की रूपरेखा अर्थात फॉर्मेट प्रस्तुत करता है। राष्ट्रीय आय लेखांकन में किसी देश के नागरिक, निवासी, आर्थिक सीमाएँ, भौगोलिक सीमाएँ, वस्तुएँ व सेवाएँ आदि की गणना की समस्या आती है। जाहिर सी बात है, अगर कोई राष्ट्र है, उनमें पॉपुलेशन रह रही है तो पॉपुलेशन की विभिन्न एक्टिविटीज़ होगी। उन एक्टिविटीज़ को ध्यान में रखने के लिए तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इस प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए साइमन कुजनेट्स ने राष्ट्रीय आय लेखांकन की अवधारणा प्रस्तुत की। इसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ से सम्मानित भी किया गया। इन्हें राष्ट्रीय आय लेखांकन का जनक भी कहते हैं। तो हमारा ये राष्ट्रीय आय लेखांकन लगभग क्लियर हुआ। राष्ट्रीय आय लेखांकन को सामाजिक लेखांकन भी कहते हैं ये, ठीक। तो अब हमारा मेन टॉपिक्स जैसे है National Income, ठीक। National Income क्या है तो जानते हैं राष्ट्रीय आय के विषय में। राष्ट्रीय आय एक वित्तीय वर्ष में एक देश में उस देश में रहने वाले नागरिकों के द्वारा, अर्थात उस कंट्री की एक सीमा होती है, ठीक है, किसी कंट्री की या किसी अर्थव्यवस्था की एक सीमा है, उस सीमा में रहने वाले मतलब नेटिव स्वदेशी लोग, एक वित्तीय वर्ष में एक देश में रहने वाले नागरिकों के द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुएँ एवं सेवाओं का मूल्य, अंतिम वस्तुओं का तात्पर्य मैंने समझा दिया, एवं सेवाओं सेवाओं का मौद्रिक मूल्य जिसमें विदेशों से अर्जित शुद्ध आय। यहाँ विदेशों से अर्जित शुद्ध आय का मतलब यह है कि एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट की क्रियाएँ, जैसे हमारे कुछ कंट्री में प्रोडक्शंस होते हैं उसमें उन्हें एक्सपोर्ट भी करते हैं और हमारे कुछ कंट्री के लिए बेसिक नीड्स होती हैं जो हमें इंपोर्ट भी करना पड़ता है। तो जो वो शुद्ध प्रॉफिट प्राप्त होता है, अगर उनका योग भी हम जोड़ दें तो राष्ट्रीय आय प्राप्त हो जाता है। ठीक, तो क्लियर हुआ पॉइंट। जैसे एक, एक बार फिर से देखते हैं। एक वित्तीय वर्ष में एक देश में उस देश में रहने वाले नागरिकों के द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं का मौद्रिक मूल्य जिसमें विदेशों से अर्जित शुद्ध आय शामिल हो का योग राष्ट्रीय आय कहलाता है। ठीक, तो राष्ट्रीय आय की अवधारणाओं में मतलब जैसे प्रमुख अर्थशास्त्री थे, उनके मत भी थोड़ा थोड़ा अलग थे। तो सर्वप्रथम देखते हैं प्रोफेसर मार्शल। प्रोफेसर मार्शल के अनुसार किसी देश का श्रम एवं पूंजी, अर्थात उस उस कंट्री का लेबर एंड कैपिटल, उस देश के प्राकृतिक संसाधनों के साथ मिलकर, ठीक है, ज़ाहिर सी बात है नेचुरल रिसोर्सेज के साथ मिलकर के प्रत्येक वर्ष भौतिक तथा अभौतिक वस्तुओं एवं सेवाओं की एक निश्चित मात्रा का उत्पादन करता है। ठीक, यदि इसमें विदेशों से प्राप्त होने वाली आय को जोड़ दें तो राष्ट्रीय आय या राष्ट्रीय लाभांश प्राप्त होता है। राष्ट्रीय लाभांश ही राष्ट्र किसी देश का कुल राष्ट्रीय उत्पादन होता है। ठीक, अर्थात जो हमारे यहाँ हमारी कंट्रीज़ के पॉपुलेशंस जो है वो किसी मतलब वो नेचुरल रिसोर्सेज के साथ मिल करके प्रत्येक वर्ष कुछ फ़िज़िकल वस्तुएँ या भौतिक या अभौतिक वस्तुओं का प्रोडक्शंस करती हैं। ठीक है, ये ज़ाहिर सी बात है। तो उससे जो प्राप्त होने प्राप्त होने वाली इनकम होती है या मौद्रिक आय जो होती है उसी को राष्ट्रीय आय या राष्ट्रीय लाभांश कहते हैं। राष्ट्रीय लाभांश ही हमारा राष्ट्रीय उत्पादन होता है। ठीक, मार्शल ने यह बताया कि प्रत्येक वर्ष कार्य करने के दौरान मशीनों में पूंजीगत वस्तुओं में घिसाहट होती है। ज़ाहिर सी बात है कि अगर हम कोई हमारे पास मशीन है उससे हम कंटिन्यू कार ले रहे हैं तो उसमें कुछ टूट फूट तो होती ही है। जैसे हम हम स्टूडेंट हैं, मान लेते हैं हमारे पास एक साइकिल है, हमने साइकिल की एक एक साइकिल ख़रीदा, उसकी कीमत लगभग तीन हज़ार थी, ठीक है, लेकिन उसमें ज़ाहिर से कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं तो उसे हमने फिर से मैन्युफैक्चरिंग कराया, ठीक है, हमने फिर से बनवाया तो उसमें कुछ एक्स्ट्रा पैसा लगे, तो उस साइकिल की कीमत में मतलब हमने कुछ पैसा स्पेंड किए। तो मान लो हमारे पास स्पेंड आया सौ रुपये, तो हमने तीन हज़ार की साइकिल खरीदी थी तो इकतीस सौ रुपये हमारी अब कुल साइकिल की कीमत हो गई। तो उसमें जो मतलब मूल्य ह्रास है, तो यही मार्शल जी कहते हैं कि मार्शल ने जैसे कि उन्होंने बताया कि कि कार्य करने के दौरान मशीनों एवं पूंजीगत वस्तुओं में घिसाहट होती है, जो मूल्य ह्रास अर्थात प्राइस डिप्रिसिएशन है। इस मूल्य ह्रास को राष्ट्रीय आय से निकाल देने पर शुद्ध राष्ट्रीय आय की प्राप्त होती है। अर्थात जैसे हमारी इनकम थी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पर मतलब पर मंथली, ठीक है, हमने चार तीन हज़ार की साइकिल खरीदी थी और सौ रुपये हमने उस साइकिल को फिर से मरम्मत के लिए दिया, तो हमारे के लगभग इकतीस सौ रुपये तो उसमें से निकल गए। अब हमारे पास जितना पैसा बचा वही मतलब हमारा राष्ट्रीय आय प्राप्त होगा। ठीक, ये मत हुआ प्रोफेसर मार्शल का। नेक्स्ट हमारे इकोनॉमिस्ट हैं प्रोफेसर पेगू। प्रोफेसर पेगू जी कहते हैं राष्ट्रीय आय किसी देश या समाज की भौतिक अथवा बाह्य आय का वह भाग है जिसमें विदेशों से प्राप्त होने वाली शुद्ध आय भी शामिल हो और उसे मुद्रा के रूप में मापा जा सके, राष्ट्रीय आय कहते हैं।
प्रोफेसर पिगू ने राष्ट्रीय आय को मुद्रा के रूप में इसलिए मापा जिससे किसी वस्तु की दोहरी गणना ना हो सके। अर्थात हमने बताया ना जैसे गेहूँ का प्रोडक्शन भी, उसे भी हम लोग राष्ट्रीय आय में इंक्लूड कर लेते हैं। अब उससे हमारा बिस्किट बना या बेकरी बना, उसे भी हम लोग राष्ट्रीय आय में इंक्लूड कर लेते हैं। तो उसी को हम राष्ट्रीय आय में इंक्लूड करेंगे जो उपभोग के लिए तैयार की, तैयार हो, अंत मतलब अंत, उपभोग के लिए अंतिम वस्तुएँ एवं सेवाएँ तैयार हों। ठीक है, तो मतलब अब इसलिए अब इसे अगर मौद्रिक मूल्य अगर हम गेहूँ का जोड़ लेते हैं तो हमारा राष्ट्रीय आय में वो इंक्लूड हो जाएगा। तो इसलिए प्रोफेसर पिगू ने कहा कि राष्ट्रीय आय मुद्रा के रूप में मापा जा सकता है जिससे वस्तु की दोहरी गणना ना हो। ठीक है, यह प्रोफेसर पिगू जी का मत था। और हमारे नेक्स्ट economics हैं प्रोफेसर फिशर। फिशर ने राष्ट्रीय आय की माप के लिए उपयोगिता या उपभोग को बताया। हमने देखा कि पिछले जो हमारे दो अर्थशास्त्री थे, प्रोफेसर पिगू एवं प्रोफेसर मार्शल, उन्होंने क्या उत्पादन को आधार बनाया था, लेकिन फिशर ने हमारे राष्ट्रीय आय को मापने के लिए उपयोगिता अर्थात यूटिलिटी या उपभोग अर्थात कंजप्शन को आधार बनाया। ठीक, और यह स्पष्ट किया कि राष्ट्रीय आय में वही वस्तुएँ एवं सेवाएँ सम्मिलित की जाती हैं जो उपभोक्ताओं को अपनी भौतिक एवं मानवीय वातावरण द्वारा प्राप्त होती हैं। अर्थात कोई भी वस्तुएँ राष्ट्रीय आय में तभी शामिल होगा जब वह उपयोगिता प्रदान करेगा। ठीक, प्रोफेसर फिशर की राष्ट्रीय कल्याण, प्रोफेसर फिशर की परिभाषा जो है राष्ट्रीय कल्याण के अत्यधिक निकट है। अर्थात राष्ट्रीय कल्याण में वृद्धि इस बात का प्रमाण है कि राष्ट्रीय उपभोग में वृद्धि हुई है। इनके अनुसार राष्ट्रीय कल्याण एवं उपभोग में घनिष्ठ संबंध पाया जाता है। अर्थात कि मतलब जब राष्ट्रीय कल्याण जैसे इकोनॉमिकल वेलफेयर या नेशनल का मतलब नेशन का वेलफेयर होगा, राष्ट्र का कल्याण एवं उपभोग, जब हमारे राष्ट्र में कंजप्शन या उपभोग बढ़ेंगे तो हमारा राष्ट्रीय कल्याण का स्तर उच्च होगा। तो राष्ट्रीय कल्याण का एवं उपभोग में घनिष्ठ संबंध पाया जाता है, ये प्रोफेसर फिशर ने बताया और ये फैक्ट भी है। ठीक, तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक था राष्ट्रीय आय की अवधारणाएँ या कॉन्सेप्ट ऑफ National Income. ठीक है, तो इनमें सर्वप्रथम हम देखेंगे सकल घरेलू उत्पाद अर्थात ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी। जीडीपी क्या है? एक वित्तीय वर्ष में एक देश में रहने वाले नागरिकों के द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुएँ एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य का योग जिसमें विदेशों से अर्जित शुद्ध आय शामिल ना हो, अर्थात फॉरेन इनकम हमारी शामिल ना हो, अर्थात एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की क्रियाएँ इंक्लूड नहीं होंगी, तो वो जीडीपी कहलाएँगे। ठीक, जीडीपी इक्वल टू जिसे जीएनपी अर्थात ग्रास नेशनल प्रोडक्ट अर्थात सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस एक्स माइनस एम, अर्थात एक्स और एम से यहाँ तात्पर्य है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की क्रियाएँ को हम घटा देंगे या हटा देंगे तो हमारी सकल घरेलू उत्पाद प्राप्त हो जाएगा। ठीक, सेकेंड पॉइंट है हमारा राष्ट्र, सकल राष्ट्रीय उत्पाद या जीएनपी या ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। एक वित्तीय वर्ष में एक देश में उस देश में रहने वाले नागरिकों के द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य का योग जिसमें विदेशों से अर्जित शुद्ध आय शामिल हो को जीएनपी कहते हैं। अर्थात जीडीपी मतलब सकल घरेलू उत्पाद में अगर एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की क्रियाओं को इंक्लूड कर दें तो हमारा जीएनपी अर्थात ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट प्राप्त हो जाएगा या सकल राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त हो जाएगा। अर्थात ये एक कंट्री के अंदर रहने वाले लोग या नागरिकों के द्वारा जो वो समस्त मतलब अंतिम वस्तुएँ एवं सेवाओं को तैयार करते हैं, ठीक है, जो जो उनके द्वारा प्रोडक्शंस होता है और एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट जो फॉरेन कंट्री में होता है, उन दोनों को जोड़ दिया जाए तो उनसे प्राप्त होने वाली जो मौद्रिक मूल्य होती है वो हमारी जीएनपी कहलाएगी। ठीक, ये पॉइंट क्लियर हुआ। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं। शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एनएनपी अर्थात नेट नेशनल प्रोडक्ट। अब देखते हैं कि प्रत्येक वर्ष कार्य करने के दौरान अभी हमने बताया था कि प्रोफेसर, ठीक है, तो जो कि प्रत्येक वर्ष कार्य करने के दौरान पूंजीगत वस्तुओं में कुछ टूट फूट या घिसाहट होती है जो मूल्य ह्रास है। ठीक, इसे राष्ट्रीय आय में से निकाल दिया जाए तो प्राप्त होने वाली आय ही एनएनपी कहलाती है। अर्थात NP equal to GNP minus PD या मूल्य ह्रास अर्थात प्राइस डिप्रिसिएशन। अर्थात शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद वह है जो जिसमें राष्ट्र सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से मूल्य ह्रास को निकाल दिया जाए। ठीक, अर्थात इसमें से इसमें मतलब जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद और एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की क्रियाएँ भी शामिल होंगी और इसमें प्राइस डिप्रिसिएशन या मूल्य ह्रास को निकाल दिया जाए। अर्थात सकल घरेलू उत्पाद में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की क्रियाओं को इंक्लूड कर लिया जाए या फिर विदेशी विदेशों से प्राप्त होने वाले आय को भी जोड़ दिया जाए और उनमें से जो मूल्य ह्रास है या प्राइस डिप्रिसिएशन है मेरा उसको हम निकाल देते हैं तो नेट नेशनल प्रोडक्ट या शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त हो जाएगी। ठीक, फोर्थ पॉइंट है शुद्ध घरेलू उत्पाद या एनडीपी अर्थात नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। एक वित्तीय वर्ष में एक देश में उस देश में रहने वाले नागरिकों के द्वारा उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुएँ एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य का योग जिसमें विदेशों से अर्जित शुद्ध आय एवं मूल्य ह्रास शामिल न हो एनडीपी कहलाता है। अर्थात नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट या शुद्ध घरेलू उत्पाद में जीएनपी में से, जैसे जीएनपी में से मतलब एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की क्रियाएँ भी निकाल दें और प्राइस डिप्रिसिएशन भी निकाल दें, मूल्य ह्रास को भी निकाल दें। अर्थात ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट या सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से एक्सपोर्ट और इंपोर्ट अर्थात विदेशी इनकम या विदेशी आय को निकाल दे और मूल्य ह्रास को भी निकाल दे तो हमारा शुद्ध घरेलू उत्पाद प्राप्त हो जाएगा। ये बात हुई हमारी मतलब जीडीपी और एनडीपी और एनएनपी एवं एनडीपी की, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक से हमारा फिफ्थ, प्रति व्यक्ति आय या पीसीआई पर कैपिटा इनकम। यह किसी देश के निवासियों की आर्थिक स्थिति में परिवर्तन को प्रदर्शित करता है, अर्थात पर कैपिटा इनकम से इससे ही तात्पर्य होता है कि राष्ट्रीय आय का अनुपात कुल जनसंख्या के सापेक्ष में, अर्थात total income upon total population, इनका एवरेज हम निकाल लेंगे तो पर व्यक्ति आय या पर कैपिटा इनकम हमारा प्राप्त हो जाएगा। ठीक, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय या वास्तविक राष्ट्रीय आय, अर्थात NNP at factor cost, net national product at factor cost. सामान्यतः साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय को वास्तविक राष्ट्रीय आय कहा जाता है, क्योंकि साधन लागत पर प्राप्त एनएनपी में अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के साथ साथ सब्सिडी शामिल होते हैं, अर्थात अनुदान भी इंक्लूड होता है, जबकि अप्रत्यक्ष कर शामिल नहीं होता है। इसके पहले क्या था, बाजार मूल्य पर आधारित हमारी राष्ट्रीय आय आधारित था, जिसमें सब्सिडी शामिल नहीं होती थी और अप्रत्यक्ष कर शामिल होता था। तो इस समय हमारा मतलब है फैक्टर कॉस्ट पर आधारित राष्ट्रीय आय या, या साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। तो देखते हैं क्या है। सामान्य सामान्यतः साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय को वास्तविक राष्ट्रीय आय कहा जाता है, क्योंकि साधन लागत पर प्राप्त एनएनपी में अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के साथ साथ सब्सिडी शामिल होती है, जबकि अप्रत्यक्ष कर शामिल नहीं होता है। जबकि बाजार मूल्य पर प्राप्त एनएनपी में अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के साथ साथ अप्रत्यक्ष कर शामिल होता है, ठीक, जबकि सब्सिडी शामिल नहीं होता। इसलिए राष्ट्रीय आय एनएनपी एफसी की तुलना में, अर्थात net national product at factor cost की तुलना में अधिक दिखाई देती है। इस प्रकार यदि देखें तो हम एक मतलब मैथमेटिकल रूप से में देखते हैं तो एन एन पी एफ सी अर्थात net national product at factor cost पे एन एन पी एम पी अर्थात net national product market product में अप्रत्यक्ष कर शामिल नहीं होता था, अर्थात इनडायरेक्ट टैक्स शामिल नहीं होता था, लेकिन सब्सिडी इंक्लूड होता ही है, अर्थात अनुदान शामिल होता है। और N N P M P में क्या होता है, एन एन पी एफ सी अर्थात net national product factor cost plus अप्रत्यक्ष कर अर्थात इनडायरेक्ट टैक्स को इंक्लूड किया जाता है, जबकि अनुदान या सब्सिडी को इंक्लूड नहीं किया जाता है। तो यही हुई हमारे साधन लागत पर राष्ट्रीय आय या शुद्ध राष्ट्रीय आय। ठीक, तो अर्थात साधन लागत पर जो हमारी राष्ट्रीय आय प्राप्त होती है वह शुद्ध शुद्ध राष्ट्रीय आय होती है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है राष्ट्रीय आय के मापन की विधियाँ, methods of measuring national income. अर्थात राष्ट्रीय आय के मापन की तीन विधियाँ हैं। अर्थात रा, रा, राष्ट्रीय आय के मापन की हमारे पास तीन विधियाँ हैं। पहला है इनकम मेथड, दूसरा एक्सपेंडिचर मेथड, तीसरा है वैल्यू एडेड मेथड्स। ठीक, तो हम पहला पॉइंट्स को देखते हैं। जैसे है पहला पॉइंट्स है हमारा इनकम मेथड्स या आय विधि। इस विधि से राष्ट्रीय आय की गणना करते समय अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्रों से प्राप्त होने वाली आय को जोड़ दिया जाता है। एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, जैसे हमारी फैमिली है, ठीक है, हमारे फैमिली में कई मेंबर हैं, ठीक है, कोई मतलब सरकारी कार्य से संबंधित है तो कोई प्राइवेट कार्य से संबंधित है, ठीक है, लेकिन हमारे प्रत्येक क्षेत्रों से कुछ इनकम प्राप्त होती है, ठीक है, तो जो संपूर्ण इनकम को हम जोड़ देते हैं, ठीक है, प्रत्येक क्षेत्र से प्राप्त होने वाली, या कृषि एग्रीकल्चर क्षेत्र हो या फिर बिजनेस एरिया हो या फिर सर गवर्नमेंट क्षेत्र हो, तो उन सभी क्षेत्रों से प्राप्त होने वाली जो हमारी फैमिली की कुल इनकम होगी वो हमारी कुल फैमिली की इनकम होगी। ठीक उसी प्रकार एक राष्ट्र के संदर्भ में भी देखा जाता है कि प्रत्येक क्षेत्रों से प्राप्त होने वाली आय को जोड़ देंगे तो वो संपूर्ण राष्ट्र की आय प्राप्त हो जाएगी। ठीक, तो जाहिर सी बात है इस विधि में राष्ट्रीय आय की गणना करते समय अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्रों से प्राप्त होने वाली आय को जोड़ देती हैं। तो देखते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, जैसे कुल लाभ अर्थात टोटल प्रॉफिट, कुल मजदूरी टोटल वेज, कुल लगान टोटल रेंट, कुल ब्याज टोटल इंटरेस्ट, स्वरोजगार से प्राप्त मिश्रित आय अर्थात स्वरोजगार जो स्वयं के रोजगार होते हैं, अवितरित लाभ, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष कर डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कर से प्राप्त इनकम होती है, वो भी हमारे National Income इंक्लूड होती है। अगला पॉइंट हमारा मूल्य ह्रास अर्थात प्राइस डिप्रिसिएशन से विदेशों से अर्जित शुद्ध आय अर्थात फॉरेन इनकम भी इसमें इंक्लूड होती है। अर्थात एक कुल मिलाकर के अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्रों से प्राप्त होने वाली इनकम को आय विधि में जोड़ देते हैं तो हमारा राष्ट्रीय आय प्राप्त हो जाता है या राष्ट्रीय आय की माप हो जाती है। ठीक, दूसरा है हमारा व्यय विधि अर्थात एक्सपेंडिचर मेथड। इस विधि में अब जैसे कि ये जस्ट आय विधि के अपोजिट है, अर्थात आय विधि में क्या था, अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्रों से प्राप्त होने वाली आय को जोड़ा जाता था, लेकिन व्यय विधि में जो है अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्रों में व्यय वाले मतलब व्यय होने वाले स्रोतों को जोड़ा जाता है। ठीक, तो इसे देखते हैं, एक वित्तीय वर्ष में किसी भी अर्थव्यवस्था में व्यय विधि से राष्ट्रीय आय ज्ञात करने के लिए अर्थव्यवस्था के प्रत्येक स्रोतों में होने वाले संपूर्ण व्ययों को जोड़ देते हैं। जैसे निजी उपभोग व्यय, ठीक, गवर्नमेंट जो है निजी उपभोग के लिए भी व्यय करती है। ठीक, दूसरा है निवेश व्यय, अर्थात गवर्नमेंट कुछ निवेश भी करती है तो उसमें भी कुछ है हमारी मतलब मतलब आय हमारे व्यय होती है तो उसे भी जोड़ लेते हैं। तीसरा है हमारा सरकारी व्यय, गवर्नमेंट के क्षेत्रों में भी कुछ व्यय होता है जैसे सैलरी वगैरह प्रोवाइड करने में। चौथा है हमारा विदेशी निवेश व्यय, अर्थात हम फॉरेन कंट्री में भी निवेश करते हैं, ठीक है, कुछ शेयर वगैरह खरीदते हैं, तो वो सारी चीज़ें अर्थात अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्रों में होने वाले व्यय को जोड़ दे तो हमारी व्यय विधि से राष्ट्रीय आय की माप हो जाएगी। तीसरा है उत्पाद या मूल्यवर्धित विधि, वैल्यू एडेड मेथड। अब बात आती है उत्पाद या मूल्यवर्धित विधि की। भाई दो दो विधि हमारे पास तो थी, आय विधि और व्यय विधि, लेकिन इन दोनों विधियों में क्या था, कुछ प्रॉब्लम्स होती थी, ठीक है। जैसे कुछ सेविंग्स भी होती थी, लोग कुछ सेविंग भी रखते थे, उनका भी इस विधि में गणना नहीं हो पाता था, ठीक है। और कुछ व्यय करते थे तो उससे भी कुछ लाभ प्राप्त होते थे, जैसे मतलब ब्याज के लिए पैसा लोग देते थे, उससे भी कुछ मतलब इंटरेस्ट के तौर पर मिलता था। उन सब चीज़ों को इंक्लूड नहीं हो पाता था, अर्थात कुछ कमियां रहती थी आय और व्यय विधि में। तो इस विधि को मतलब इन दोनों कमियों को दूर करने के लिए इस विधि को अपनाया गया, या उत्पाद या मूल्यवर्धित विधि। अर्थात यह विधि राष्ट्रीय आय के मापन की सर्वोत्तम विधि है, ठीक। तो देखते हैं वैल्यू एडेड मेथड्स को, ठीक। यह विधि राष्ट्रीय आय मापने की सबसे अच्छी विधि मानी जाती है, जैसा कि हमने अभी बताया, ठीक, क्योंकि इस विधि से राष्ट्रीय आय की गणना करते समय प्रत्येक वस्तु का मूल्य एक ही बार राष्ट्रीय आय में शामिल होता है। अर्थात जैसे हमने एग्जाम्पल शुरू में लिया था गेहूं का, ठीक है, गेहूं का उत्पादन हुआ, ठीक, उससे आटे के रूप में पिसाई किया, तो अब आटे की कीमत हमारी ज़्यादा होती है, तो मान लो गेहूं के मूल्य जो थी हमारे सत्रह रुपये पर के जी थी, ठीक है, अब आटे के मूल्य मतलब बीस रुपये के जी, तो वो जो तीन रुपये का वृद्धि हुई उसे जोड़ा जाता है, मतलब सत्रह में तीन रुपये को ऐड कर दिया जाता है। अब गेहूं की बात, आटा के बाद अब क्या होता है, बेकरी बनाई जाती है। अब बेकरी को जिसे बेचा जाता है तो उसे मूल्य वर्धित विधि जो मतलब प्राइस मतलब गेहूं की अपेक्षा जितनी उसमें वृद्धि हुई है उसे इंक्लूड कर देते हैं गेहूं के मूल्य में, तो यही हमारी मूल्य वर्धित विधि हो जाती है। अर्थात प्रत्येक क्षेत्र में, ठीक है। और देखते हैं क्या है, इस प्रकार इस विधि के राष्ट्रीय आय की दोहरी गणना की संभावना नहीं होती है। इस विधि में राष्ट्रीय आय की गणना करते समय उत्पादन की प्रत्येक चरणों में बनने वाले मूल्यों को जोड़ दिया जाता है। अर्थात हमने बताया ना कि अर्थव्यवस्था में जैसे प्रोडक्शन उत्पादन के प्रत्येक चरण होते हैं, ठीक है, तो उन प्रत्येक चरणों में जितना मूल्य मतलब वृद्धि होता है तो उन मूल्यों को प्रत्येक चरणों में जोड़ दिया जाता है, इसलिए इसे मूल्यवर्धित विधि भी कहते हैं। अर्थात मूल्यवर्धन इक्वल टू सकल मूल्यवर्धन प्लस विदेशों से अर्जित आय, ठीक, फॉरेन इनकम भी शामिल होती है, ठीक। ये बात हुई हमारी राष्ट्रीय आय के मापन की विधियाँ, ठीक। हमने तीन विधियों को जाना इसमें, आय विधि, व्यय विधि, उत्पाद या मूल्यवर्धित विधि, ठीक।
अब हमारा नेक्स्ट मेन टॉपिक है राष्ट्रीय आय लेखांकन की कठिनाइयाँ या समस्याएँ, और या अर्थात problems of national income accounting. ठीक, राष्ट्रीय आय या उत्पाद की माप एक अत्यंत ही जटिल प्रक्रिया है, जाहिर सी बात है। यहाँ एक फैमिली की इनकम से संबंधित लेखा जोखा प्राप्त रखना बहुत बड़ी समस्या होती है, तो यहाँ पे एक राष्ट्र के लेखा जोखा से संबंधित है, तो जाहिर सी बात है राष्ट्रीय आय या उत्पाद की माप एक अत्यंत ही जटिल प्रक्रिया है। इसकी माप में अनेक धारणात्मक तथा सांख्यिकीय समस्याएँ उत्पन्न होती हैं। ठीक है, कंसेप्चुअल एवं स्टैटिकल प्रॉब्लम्स प्राप्त होती हैं। ठीक है, अब पहला पॉइंट हमारा जैसे है सांख्यिकी समस्याएँ या स्टैटिकल प्रॉब्लम्स। स्टैटिकल प्रॉब्लम्स थोड़ा सा हम देख लेते हैं इसके विषय में क्या है। स्टैटिकल प्रॉब्लम्स अर्थात सांख्यिकी समस्या, यह प्रॉब्लम्स लगभग अल्प विकसित देशों या विकासशील देशों में देखने को मिलती है, क्योंकि अल्प विकसित देशों या विकासशील देशों में क्या है, लोग साक्षर नहीं हैं, अर्थात कम शिक्षित हैं। इनके पास लेखा जोखा मतलब अकाउंटिंग जो होती है उनका पास नहीं, छोटे मार्केट में छोटे व्यापारी होते हैं वो वो भी अशिक्षित होते हैं, वो भी लेखा जोखा से विवरण समाप्त मतलब अपने पास नहीं रखते हैं। तो इनमें जो होता है एक माप मतलब एक आधार, एक अनुमान के आधार पर तैयार किया जाता है। तो इसमें कुछ मतलब संदेह होता है कि, कि जो यहाँ के प्राप्त आंकड़े हैं वो विश्वसनीयता इनकी संदिग्ध रहती है। तो ठीक है, देखते हैं स्टैटिकल प्रॉब्लम्स क्या है। तो यह समस्या अल्पविकसित देशों से संबंधित है। ठीक, हमने जैसे बताया इन देशों में राष्ट्रीय उत्पाद से संबंधित पर्याप्त तथा विश्वसनीय आंकड़े जैसे फसलों के उत्पादन, ठीक, पशु भंडार, वन उत्पादन आदि से संबंधित आंकड़े विश्वसनीय नहीं हैं। ठीक, साथ ही साथ अर्थव्यवस्था में उत्पादन क्रिया में भाग लेने वाले छोटे व्यापारी अशिक्षित हैं। ठीक है, हमने जैसे बताया कि विकासशील देशों में जाहिर सी बातें देखने को मिलता है। भारत की बात ले लेते हैं तो छोटे व्यापारी जो देखते हैं लगभग पढ़े लिखे कम होते हैं, बहुत सारी यहाँ की साक्षरता दर भी कम है। तो ठीक, तो यहाँ की अर्थव्यवस्था में उत्पादन क्रिया में भाग लेने वाले छोटे व्यापारी अशिक्षित हैं जो लेखा जोखा नहीं रखते हैं, इसलिए अनुमान के आधार पर आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं, जिसके कारण माप की विश्वसनीयता संदिग्ध रहती है। ठीक, ये हुआ हमारे स्टैटिकल प्रॉब्लम्स। नेक्स्ट प्रॉब्लम्स है हमारा अवधारणात्मक समस्या या कंसेप्चुअल प्रॉब्लम्स। कंसेप्चुअल प्रॉब्लम्स जैसे, ठीक, या लगभग हमको विकासशील देश और विकसित देश मतलब दोनों देशों में देखने को मिलती है। ठीक, तो पहला प्रॉब्लम्स इसमें देखते हैं क्या है, उत्पादक तथा अनुत्पादक। अर्थात यहाँ पर अनुत्पादक का तात्पर्य है जो वस्तुओं को सेलिंग करते हैं या विक्रय करते हैं, यहाँ पर अनुत्पादक की तात्पर्य वो है। ठीक, उत्पादक जो है वस्तुओं का प्रोडक्शंस करता है। ठीक, जैसे फर्में जो क्या है वस्तुओं की प्रोडक्शंस करती हैं, लेकिन जो शॉपकीपर होता है वो विक्रय करती हैं। ठीक, उत्पादक एवं अनुत्पादक क्रियाओं के बीच भेद करना अत्यंत ही कठिन है, जाहिर सी बात है, क्योंकि राष्ट्रीय आय में उत्पादक क्रियाएं शामिल होती हैं। ठीक है, हमने बताया कि राष्ट्रीय आय में उत्पादक क्रियाएं शामिल होती है, जैसे कि मतलब एक वित्तीय वर्ष में आ, अर्थव्यवस्था में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुएँ एवं सेवाओं का योग। ठीक, मैं बताया था ना, उत्पादित के उत्पादन क्रियाएँ ही शामिल होती हैं। ठीक, अनुत्पादक क्रियाओं को राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता है, जिनका संबंध बेची जाने वाली वस्तुओं तथा सेवाओं के उत्पादन से है। ठीक, अर्थात उत्पादक तथा अनुत्पादक क्रियाओं के बीच भेद करना अत्यंत ही कठिन है, क्योंकि राष्ट्रीय आय में उत्पादन क्रियाएँ ही शामिल होती हैं, अनुत्पादक क्रियाओं को राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता है, जिनका संबंध बेची जाने वाली वस्तुओं तथा सेवाओं के उत्पादन से है। ठीक, दूसरा पॉइंट है हमारा अंतिम तथा मध्यवर्ती वस्तुओं के बीच अंतर या कठिनाइयाँ। ठीक, अर्थात प्रोडक्शन या फिर कंजप्शन के लिए तैयार की गई अंतिम लास्ट वस्तु एवं मध्यवर्ती वस्तुओं के बीच में अंतर स्पष्ट करना। ठीक है, तीसरा पॉइंट है बाजार की मुद्रा के माध्यम से न गुजरने वाली वस्तु के मूल्य को ज्ञात करने की समस्या। अर्थात कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जो एक विनिमय के माध्यम में आदान एवं प्रदान की जाती हैं। ठीक है, तो इस अब इनमें प्रॉब्लम आती है कि इनका मौद्रिक मूल्य हमें ज्ञात नहीं हो पाता है और उन्हें राष्ट्रीय आय में लेकिन उनका योगदान भी होता है, तो ये भी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इस प्रकार से अनेक प्रॉब्लम्स हैं। तो इस प्रकार उपयुक्त सीमाओं एवं कठिनाइयों के बावजूद देखें तो राष्ट्रीय आय लेखांकन का महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक, और सभी देशों में आर्थिक विकास की माप, आर्थिक नीतियों के निर्माण तथा उनके निष्पादन के मूल्यांकन के संबंध में इसका महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक, तो हमारा ये लगभग लगभग राष्ट्रीय आय लेखांकन अब समाप्ति की ओर अग्रसर है। ठीक है, हमारा जैसे लास्ट पॉइंट था कोविड नाइन्टीन के कारण विश्व के प्रत्येक अर्थव्यवस्था की जीडीपी पर प्रभाव, अर्थात जो हमारे वर्तमान समय में कोरोना वायरस अर्थात कोविड नाइन्टीन साइंटिफिक नेम है, कोविड नाइन्टीन के कारण विश्व के प्रत्येक अर्थव्यवस्था का जीडीपी पर प्रभाव। ठीक है, जाहिर सी बात हम जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन के कारण प्रत्येक अर्थव्यवस्थाएं प्रभावित हुई हैं। ठीक है, अर्थात उन्हें डिक्रीजिंग स्टेज में गई हैं। तो देखते हैं क्या इफेक्ट पड़ा है विश्व के प्रत्येक अर्थव्यवस्थाओं पर। तो एक संयुक्त राष्ट्र अर्थात यूनाइटेड नेशन के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग U N D E S A, ठीक है, United Nation Development Economical Social Area, अर्थात एक अप्रैल 2020 के अनुसार, ठीक, आ, मतलब संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग 1 अप्रैल 2020 के अनुसार विश्वव्यापी महामारी कोविड नाइन्टीन के कारण विश्व अर्थव्यवस्था इस साल एक फीसदी तक सिकुड़ रह सकती है। ये संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन का एक अनुमान है, ठीक है, जो 1 अप्रैल 2020 को पब्लिश हुई, ठीक है। और एशिया के संदर्भ में देखिए, एशियाई विकास बैंक की एक रिपोर्ट आई एडीपी एडीबी अर्थात एशियाई विकास बैंक के अनुसार समस्त एशिया में चालू वित्त वर्ष में कोविड नाइन्टीन के कारण प्रत्येक अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई है, ठीक है, जिस कारण समस्त एशिया के राष्ट्रों में के जीडीपी में गिरावट दर्ज की गई, ठीक है। जैसे चाइना की बात करते हैं, वैसे भी हम सभी जानते हैं कोविड नाइन्टीन का मूल ओरिजिन पॉइंट या मूल बिंदु चाइना है, ठीक, वुहान प्रांत से हुआ था। तो चाइना के प्रथम सर्वप्रथम देखते हैं, और एशिया का टॉप कंट्री भी है, ठीक है, डेवलपिंग कंट्री है। चा, चाइना के मतलब चालू वित्त वर्ष में 2020, ठीक, जो वर्तमान समय में चालू वित्त वर्ष है 2020 में एक दशमलव आठ फीसदी की वृद्धि रहेगी, जो पिछले वर्ष 2019 में छः दशमलव एक फीसदी के मुकाबले बहुत कम है, ठीक है। तो ये चाइना भी इस कोविड नाइन्टीन के प्रभाव में आया है। वहीं एडीबी की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जीडीपी ये अर्थात सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि वित्त वर्ष 2019-20 की अंतिम तिमाही, अर्थात जैसे हम जानते हैं हमारे फाइनेंशियल ईयर्स क्या है, इकतीस मार्च से एक फरवरी, ठीक, इकतीस मार्च 2020 को समाप्त तिमाही में धीमी पड़कर तीन दशमलव एक फीसदी रही थी। यह 2003 के बाद सबसे धीमी वृद्धि रही। पूरे वित्त वर्ष में वृद्धि दर चार दशमलव दो फीसदी रही है, जिससे निवेश और निर्यात दोनों में गिरावट दर्ज की है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन के कारण पूरे समस्त राष्ट्र में लॉकडाउन लगा हुआ था। लॉकडाउन के कारण मतलब जो हमारे प्रवासी मजदूर हैं उनको घरे तो पहुंचाया गया, अब जो है वो प्रवासी मजदूर अब उन कंपनियों तक अनलॉक होने के बावजूद भी उन कंपनियों तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, ठीक, उनमें अच्छा प्रवास धीमी गति से हो रहा है। तो जो हमारा जो प्रोडक्शंस होते थे वो कम हो रहे हैं, और जो हमारे निवेश जैसे एक्सपोर्ट होते थे, एक्सपो निवेश में जो हमारे लगाए जाते थे जैसे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होते हैं, तो उसमें भारी गिरावट दर्ज की गई है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन से इंटरनेशनल स्तर पर भी मतलब अभी भी लॉकडाउन लगा हुआ है, ठीक। एडीपी बेसिकली ये रिपोर्ट पीएमआई के द्वारा तैयार की है। पीएमआई अर्थात परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स होता है, जिसे सभी संकेतक गिरावट का संकेत है। अर्थात पीएमआई जो इंडेक्स होता है उस वो लगभग सभी संकेतों को गिरावट का संकेत दे रहा है। पीएमआई अप्रैल में अब तक सबसे न्यूनतम स्तर पर रहा, अब तक मतलब न्यूनतम स्तर पर रहा है। शहरों में नौकरी के हाथ धोने के बाद जैसे प्रवासी मजदूर हैं अपने अपने गाँवों के गाँवों को लौट जाते हैं, तो ऐसा लगता है कि पाबंदियों में ढील होने के बावजूद भी शहरों में लौटने के गति धीमी है। जाहिर सी बात है, जानते हैं कौन अपना जान जोखिम में देना चाहेगा, तो वो शहरों की तरफ फिर से पलायन नहीं हो रहे हैं, हो रहे हैं लेकिन कुछ ही लोग पलायन हो रहे हैं। तो ऐसे में जो जीडीपी के 2020 और 21 में चार फीसदी की गिरावट हमारे एडीबी या एशियाई विकास बैंक ने अनुमान लगाया है कि इस वर्ष, इस चालू वित्त वर्ष 2020-21 में हमारे चार फीसदी की गिरावट रहेगी, ठीक है।
कि यह सिर्फ 2020 और 21 तक ही गिरावट दर्ज होगी, लेकिन 2021 और 2022 के मतलब वित्त वर्ष में पाँच वर्ष की वृद्धि भी होने का अनुमान हमारी एडीबी अर्थात एशियाई विकास बैंक ने लगाया है। तो हमारे लगभग ही लगभग आज के National Income से संबंधित सभी टॉपिक्स लगभग समाप्त हो गए हैं। ठीक है, हम थोड़ा सा कंक्लूजन देख लेते हैं कि हमने आज क्या पढ़ा, ठीक है, और हमने क्या देखा। जैसे हमने देखा सर्वप्रथम National Income, National Income को, ठीक है, उसमें हमने देखा National Income अकाउंटिंग अर्थात सामाजिक लेखांक आय लेखांकन, ठीक है, या नेशनल राष्ट्रीय आय लेखांकन, राष्ट्रीय आय लेखांकन को सामाजिक लेखांकन भी कहते हैं। ठीक है, इसके प्रतिपादक या जनक जो है साइमन कुजनेट्स ने थे और इनके लिए मतलब इन, इनके लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ से सम्मानित भी किया गया। साथ ही साथ हमने जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, एनडीपी को भी देखा और राष्ट्रीय आय के मापने की विधियाँ भी देखी। राष्ट्रीय आय के मापने में हमने तीन विधियों को देखा था, आय विधि, व्यय विधि मतलब इनकम विधि, एक्सपेंडिचर विधि एंड वैल्यू एडेड विधि, मूल्य वर्धित विधि को भी देखा। और राष्ट्रीय आय लेखांकन की घटना या समस्याएँ भी हमने देखा था, प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम्स को भी हमने फेस किया, जिसमें उसमें दो प्रॉब्लम्स को हमने फेस किया था। पहला सांख्यिकी या स्टैटिकल प्रॉब्लम्स, दूसरा था अवधारणात्मक या कंसेप्चुअल प्रॉब्लम्स, ये भी हमने देखा। और इस साथ साथ इसमें करंट इशू जैसे कोविड नाइन्टीन और महामारी जो इसमें हमारे समय इसमें वर्तमान समय में मौजूद है, इसका भी इफेक्ट हमने देखा। तो लगभग लगभग हमारे सभी पॉइंट्स आज के क्लियर हो गए हैं। ठीक, तो हम आप सभी को जो प्रॉब्लम्स होगी आप कमेंट बॉक्स में अपना प्रॉब्लम्स आप कमेंट कर सकते हैं, उसे मैं उस, उसको मैं दूर करने की कोशिश करूँगा। और साथ ही साथ मैं आप सभी को एक प्रश्न देना चाहूँगा जिसका आंसर मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया बताया था। तो इस समय हमारे या वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, अर्थात भारत के वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष क्या है। आप सभी इसका आंसर ढूंढ करके या कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। धन्यवाद। हम आप सभी का thanks या आभार व्यक्त करते हैं। आप सभी हमारे साथ अंत तक जुड़े रहें। शुक्रिया।